नमस्कार दोस्तो, IPL 2020 में एक ही टीम से खेलेंगे विराट, दौनी और रोहित, BCCI ने किया है एलान, दोस्तो उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन आप IPL 2020 को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अब दोस्तो बात करते हैं कि भारतिय क्रिकेट कंड्रोल बोड यानि BCCI और इंडियन प्रीमियल लीग यानि IPL कमिटी भारतिय टीम के मजुदा कप्तान विराट कोहली और पूर्वा कप्तान महेंद्रे सिध्वनी को एक ही टीम में खेलने पर मजबूर कर देगी, ये मु इस बात पर भी विचार किया गया है, आठ टीमों के खेलाडियों को एक साथ एक मेच में उतरा जाएगा, IPL के इतियास में ऐसा पहली बार होगा जब टूनामेंट से पहले एक चेरिटी मेच आयोजित हो सकता है, IPL चेरिटी मेच, IPL के उद्गटन मेच से तीन दिन पहले जिसमें एक टीम में नॉर्थ और एक टीम में इस्ट भारत की होगी, जबकि दूसरी टीम साथ और वेस्ट भारत से हो सकती है, ऐसे में एक टीम में दिल्ली कैपिटल्स, किंग सिलियोन, पंजाब, राजस्थान, रोयल्स, कॉलकाता, नाइट राइडर्स की टीम के दिल्ली में आयो जित हुई, बोड की मिटिक गांगुली के साथ, आईपियल गवर्निंग काउंसिल के चेर्मेन ब्रुजस पटल भी मौजूद थे, अगर वी सी सी आई का ये प्लान जमीनी हकीकत बनता है तो क्रिकेट के मेदान पर कुछ अलग ही नजारा होगा, दोस्तो अगर साथ और वेस्ट जोन की टीमों के हिसाब से देखा जाए तो ओल्स्टार मैच में विराट कोहली, एमेस, दोनी, रोहिस शर्मा, एबी डिविलियर, जस्परित बूमरा, शेन वाटसन, हर्बजन सी और लसित मलिंगा जैसे धाकर खिलाडी एक टीम का हिस्सा होगे, व एल आइकोन को भी प्लेस कर देना, क्योंकि मैं असी IPL की खबरे लेकर आता रहूंगा,